कुछ ऐसे घर हैं जहाँ सास पुतों में जो है झगड़ा होता रहता है। लेकिन ये देखिए, ये बहुत बड़ी मिसाल है कि सास ने इतनी मदद की और इतना जो है फ्रीडम दिया, आज़ादी दिया पुतोह को, जो पुतोह जो है ससुराल में रहकर तैयारी की और BPSC अधिकारी बन गई। तो अब आप समझ सकते हैं कि ऐसी सास हर किसी को मिलनी चाहिए। क्या लगता है आपकी जो सास है, ऐसी सास हर किसी की होनी चाहिए?
जी, मुझे इनसे स पूरा सपोर्ट मिला है तो मैं चाहूँगी कि ऐसी सास सबको मिले।
तीन चार साल आपकी शादी को हो गए, कभी झगड़ा लड़ाई हुआ आप लोगों में? ये बताइए कि सास पुतों में झगड़ा होता रहता है, कभी आप झगड़ा किए हैं?
कभी नहीं।
कहियो नहि झगड़ा हमरा भेल।
आपको क्या लगता है बे, बेटी में और पुतोह में क्या फर्क होता है?
कोनो फरक नहि अथी पुतोहु बेटिए होइ छै।
हम्म।
हम बेटी कभी नहि हम अथी मानलियै जे हमर ई पुतोहु अछि हम सब दिन बेटिए मानलियै।
अच्छा, मेरे साथ अभी देख सकते हैं ये सास है और ये इनकी पुतोह है। पुतोह ने एक बहुत बड़ा काम किया है, यानी कि अपने ससुराल से जो है अधिकारी बन के दिखाया है। आपको पता होगा कि हाल फिलहाल में BPSC का रिजल्ट आया था और BPSC में इनका जो है से सिलेक्शन हुआ है ऑडिटर के पद पर। अब ये जो है प्रखंड लेवल पर जो है एक पदाधिकारी हैं। मैं आपको बता दूं कि इनकी शादी जो है लगभग तीन चार साल पहले हुई थी और तब से ये ससुराल में है। काफ़ी सपोर्ट रहा खासकर सास का, और आज जो है पुतोह ने परचम लहरा दिया है BPSC में और कहीं ना कहीं अब पदाधिकारी के पद पर है। ये बताइए क्या नाम है आपका?
मेरा नाम राधा कुमारी।
राधा कुमारी। अच्छा, ये बताइए कि आपकी सास हैं?
जी।
अच्छा, ये आपसे लड़ती झगड़ती नहीं थी मतलब?
नहीं।
आ, नहीं। अच्छा, अक्सर आपने देखा होगा कि कुछ ऐसे घर हैं जहाँ सास पुतोह में जो है झगड़ा होता रहता है, लेकिन ये देखिए ये बहुत बड़ी मिसाल है कि सास ने इतनी मदद की और इतना जो है फ्रीडम दिया, आज़ादी दिया पुतोह को, जो पुतोह जो है ससुराल में रहकर तैयारी की और BPSC अधिकारी बन गई। तो अब आप समझ सकते हैं कि ऐसी सास हर किसी को मिलनी चाहिए। क्या लगता है आपकी जो सास है, ऐसी सास हर किसी की होनी चाहिए?
जी, मुझे इनसे स पूरा सपोर्ट मिला है तो मैं चाहूँगी कि ऐसी सास सबको मिले।
अच्छा, मतलब कि ये आपको ये नहीं कहती थी जो घर का काम करना है, पढ़ाई लिखाई मत करो?
नहीं, जो भी होता था वो खुद कर लेती थी, मुझे डिस्टर्ब नहीं करती थी पढ़ाई में।
अच्छा, घर में कितने फैमिली मेंबर हैं?
3 हैं।
तीन हैं।
हाँ।
मतलब आपके पति, आप और ये?
सासू माँ, हाँ।
अच्छा, बस तीन ही लोग हैं। अच्छा, खाना पीना कौन बना बनाती थी? आप बनाती थी, आप बनाती थी या ये?
हम ही बना लेते थे।
अच्छा, खाना पीना आप बना लेते थे। मतलब जो काम आप अगर पढ़ाई करते थे तो ये डिस्टर्ब नहीं करते।
हाँ।
आ, कभी तीन चार साल आपकी शादी को हो गए, कभी झगड़ा लड़ाई हुआ आप लोगों में?
कभी नहीं क्योंकि क्योंकि मैं पूरा फ़ोकस पढ़ाई पे करती थी तो दोनों में ज़्यादातर बातचीत नहीं हो पाती थी, इसके कारण तो झगड़ा का तो कोई बात ही नहीं रहता था।
कभी नहीं। हम्म। अच्छा अच्छा, आ, कभी जो है से आपको लगा कि नहीं देखो आई है और पढ़ती रहती है, हैं?
नहि खुश खुशीसँ रहै छलियै।
नहीं। अच्छा।
पढ़ै छलै तऽ बहुत खुशी रहै छलियै।
हम्म।
हमरा कोनो अथी नहि जे हँ।
अच्छा जी। अच्छा ये बताइए कि सास पुतोह में झगड़ा होता रहता है कभी आप झगड़ा किए हैं?
कहियो नहि झगड़ा हमरा भेल।
अच्छा कभी झगड़ा नहीं।
झगड़ा नहि कभियो नहि।
अच्छा ये बताइए ये कितना मेहनत करती थी? मतलब बहुत मेहनत।
बहुत मेहनत बहुत।
आपको लगता था कि हमारी पुतोह हमारा नाम रोशन करेगी एक अधिकारी बन जाएगी एक ऑफिसर बनेगी?
पर जाहि तरीकासँ पढ़ै लिखै छलैए तऽ कभीमे कभी तऽ निकलिए जाइ छै आँय।
हम्म हम्म
तऽ पढ़ै छलै तऽ आओर मन खुश होइत रहै छलै ने जे पढ़ै लिखैए। ई तऽ नहि मतलब जे कोनो ओनाहिते कतहु बैठल से सब तऽ नहि रहै छलैए।
हम्म। अहाँके विश्वास छलै कि अधिकारी बनतै कोई एग्ज़ाम निकलतै?
आब ओना तऽ नहिए विश्वास रहै छलए तऽ मतलब जे निकलि गेलै तऽ आरो खुशीवला बात छै आँय खुशीवला बात हइ।
खुशी वाला बात है। अच्छा तो आप खुश हैं। अच्छा आ, आपको क्या लगता है बे, बेटी में और पुतोह में क्या फ़र्क होता है?
कोनो फरक नहि अथी पुतोहु बेटिए होइ छै।
हम्म।
हम बेटी कभी नहि हम अथी मानलियै जे हमर ई पुतोहु अछि हम सब दिन बेटिए मानलियै।
अच्छा हर दिन बेटी की तरह आप माने।
हूँ हँ।
अच्छा आपके पास बेटी है?
हँ।
बेटी है उनकी शादी हो गई।
हँ सबके शादी भऽ गेल।
तो लगता है कि हम जिसको लाए हैं वो बेटी बनकर रहेगी।
हँ।
आप ये ऑफ़िस अब ये कह सकते हैं अधिकारी बन गई है ऑडिटर के पद पे तो लगता है कि सही सब कुछ रहेगा।
सही हाँ।
इन पे कितना भरोसा है आपको?
बहुत।
बहुत भरोसा एक बेटी की तरह भरोसा है।
हाँ।
अच्छा यानी कि आप पूरी में कह सकते हैं आज़ादी दी आप पढ़ने के लिए।
हूँ।
आ, कभी जो है से इन्होंने कुछ कहा हो और आपको अच्छा ना लगा हो? पर आ, कभी झगड़ा उगड़ा भी नहीं हुआ।
नहि कभी कहियो नहि हमरा किछु कहला कहियो नहि।
अच्छा ये बताइए कि आप जो तैयारी करती थी आप घर में रहकर ससुराल से तो आप पढ़ाई कैसे करती थी? मतलब कहाँ से?
पढ़ाई का एक टाइम शेड्यूल रहता था, काम के दौरान जब फ्री हो जाती थी टाइम टाइम जो फ्री टाइम मिलता था उसके बाद पढ़ाई करना स्टार्ट कर देती थी, क्योंकि उसके बाद जो टाइम होता था कोई एक्स्ट्रा काम तो था ही नहीं, इसलिए पढ़ाई
हाँ। अच्छा ये बताइए कि कहाँ से किस माध्यम से किस सोर्स क्या था आपका नॉलेज का?
नॉलेज का सोर्स न्यूज़पेपर, बुक और कुछ कुछ सोशल मीडिया के बाद मतलब माध्यम।
अच्छा यूट्यूब आप देखा करती थी?
हाँ, यूट्यूब में जहाँ जहाँ प्रॉब्लम होती थी पढ़ाई में वो देख लेती थी।
अच्छा तो लगता है कि BPSC खासकर ऑडिटर पद के लिए अगर स्टूडेंट मन लगा के पढ़े घर से ही यूट्यूब का सहारा ले आपने कहा नोटबुक है कुछ जो है से पेपर है तो यहाँ से सुफिशिएंट है उसके लिए वो यानी कि अपनी पढ़ाई पूरी कर सकते हैं मतलब कि वो पास हो सकते हैं?
हाँ, मेरा बैकग्राउंड कॉमर्स था तो मैंने पहले से ही बेसिक मेरा मजबूत था, क्योंकि मैं इंटर से लेके ग्रेजुएशन तक उसकी पढ़ाई बहुत अच्छे से की थी, तो पहले से मुझे पता था। तो ऑप्शनल के लिए मैं वही सब पूरा नोट्स सब रखी थी, उसी से तैयारी हो गई।
कंटिन्यू आप यहीं रहती हैं आप मायके कभी कभी जाती हैं।
हाँ। हाँ, कभी कभी कोई कार्य हुआ तो।
अच्छा तो ये बताइए कि आपसे ही पूछते हैं कि ये आपकी सास है माँ में और इनमें क्या आप देखते हैं मतलब?
मुझे कोई डिफरेंस तो नहीं पता चला।
कोई डिफरेंस पता नहीं चला।
हाँ।
अ, मतलब अगर व्यवहार खुद अगर उस तरह से करें सास के साथ तो सास भी सही रहेगी, मतलब यह कह सकती हैं।
हाँ, सास भी माँ बन सकती है।
अच्छा
हाँ, दोनों एक ही मुझे जितनी अपनी माँ से मुझे जितना प्यार दी उतना ही प्यार उनसे भी मिला तो दोनों समान लगा मुझे।
अच्छा, अ, कितना घंटा पढ़ती थी आप मतलब?
पढ़ाई के दौरान टाइम का पता नहीं चलता था, फिर भी रात का टाइम का यूज़ बहुत अच्छा से करती थी मैं।
अच्छा, अ, कभी आप पढ़ाई कर रही हो और इन्होंने कहा नहीं अभी छोड़ दो, अभी काम कर लो, ऐसा?
नहीं, ऐसा नहीं होता था। मुझे ही लग रहा था कि कभी छोड़ देना चाहिए तो उस टाइम मैं छोड़ के अपना काम में व्यस्त हो जाती थी और काम से फ्री हो जाती तो फिर पढ़ने लगती थी।
तो मतलब BPSC की तैयारी कितने उम, सालों से आप कर रही थी?
BPSC की तैयारी तो पहले मैंने सोचा नहीं था कि BPSC की तैयारी करूँगी, लेकिन विज्ञापन निकलने के बाद माइंड में आया कि कर रही हूँ।
अच्छा
तो पीटी निकल गया, उसके बाद मैं मेंस की तैयारी की और
अच्छा, पीटी निकल गया तो कहीं ना कहीं हौसला आपका मजबूत हो।
मजबूत हो गया कि हाँ पीटी निकल गया तो मेंस की तैयारी कर लेती हूँ। और उसमें भी भरोसा नहीं था कि मेंस निकल जाएगा और निकल गया तब मैं इंटरव्यू का तैयारी की, तो स्टेप बाय स्टेप ऐसे ही चली।
अच्छा, तो इनका कितना योगदान रहा है आपके ऊपर, आपकी सास का?
हाँ, वो फिनेंशियल सपोर्ट करती थी, जहाँ कहीं भी पैसे हाँ, पैसे की ज़रूरत होती थी तो मैं और मेरे पति तो दोनों तैयारी करते हैं तो इनकम हाँ, तो इनकम का कोई ज़रिया नहीं रहता था, इनका ही सपोर्ट रहता था पूरा।
अच्छा, यानी खर्च खुद करती थी ये? अच्छा, आपके पति भी तैयारी करते हैं? अच्छा, इनका ही सपोर्ट, मतलब इन्होंने खूब सपोर्ट किया आपको, है ना?
हाँ, पढ़ाई के लिए जो भी सपोर्ट रहता था, हेल्प हो या पैसे की ज़रूरत हो तो वही करते थे।
अच्छा, ये बताइए, आपको लगता था कि ससुराल हमारी तो शादी हो गई, हम तैयारी करेंगे, आपको कभी ऐसा लगता था कि हम आ, निकाल पाएंगे, मतलब इस तरह का एग्जाम वो भी इतना टफ?
नहीं तो पढ़ाई इसमें मुझे पहले से ही रुचि रही है, लेकिन इस तरह का मैं मेरा माइंड नहीं था कि यहाँ तक आ जाऊँगी, लेकिन तैयारी करके मैं समझ गई कि हाँ हो सकता है तो मैं कर ली।
अच्छा, तो इनका जो विश्वास है उस पर आप खरे उतरेंगे हमेशा, मतलब के खरे उतरेंगे, यानी कि आप अधिकारी बन जाएंगे तो सास की इज्जत आप थोड़ा कम कर दो, ऐसा तो नहीं ना?
हाँ हाँ। नहीं, मेरा शुरुआत से ही रहा कि मैं बड़ों का आदर करती हूँ, तो सास है, सास ही नहीं मैं सबका आदर करती हूँ जो हमसे बड़े हैं।
तो ये बताइए कि जब आप कहीं ना कहीं ज्वाइनिंग लेंगे तो इसकी गारंटी है कि मतलब आप ईमानदारी से काम करेंगे वहाँ?
हाँ, <laughs> मैं मैं शुरुआत से ही ईमानदार रही हूँ तो कर सकते।
अच्छा, ये ईमानदार है ये, मतलब कि लगता है आपको?
बहुत है हाँ बहुत ईमानदार है।
बहुत है। अच्छा, आपको लगता है कि ये जहाँ काम करेंगे ईमानदारी से काम करेंगे?
करतै ने तऽ करतै की?
करते करते अहाँ के भरोसा छै?
हाँ हमर भरोसा छै।
मायके पंडौल ही है।
मायके पंडौल है।
हाँ।
अच्छा, शुरुआती पढ़ाई कहाँ से हुई मतलब?
वहीं से सब कुछ है, प्राथमिक से लेके और हाई स्कूल तक और मतलब महाविद्यालय कॉलेज तक की पढ़ाई वहीं से की है पूरी।
अच्छा अच्छा, मतलब ग्रेजुएशन भी आपने पंडौल।
ग्रेजुएशन ही Pandaul R N college Pandaul से की है।
अच्छा, ये बताइए कि सासू माँ तो आपको बहुत सपोर्ट की, लेकिन मम्मी पापा सपोर्ट करते थे?
हाँ, मम्मी पापा भी सपोर्ट करते थे, जहाँ पे यदि इंटरव्यू होता था मेंस की तैयारी के लिए हर चीज़ जो होता था तो वो साथ साथ जाते थे।
अच्छा, मम्मी पापा भी सपोर्ट करते थे, आ, मतलब।
हाँ हाँ, एग्ज़ाम देने के लिए यदि जाते थे तो हम लोग को पता नहीं रहता था किस एरिया में एग्ज़ाम है चाहे कुछ है, तो वो साथ जाते थे और वो भी हर चीज़ में तैयारी में सपोर्ट किए हैं।
और हम आपको बता दें कि राधा का जो घर है वो मधुबनी जिला के रहिका में है। तो बात बाकी इस वीडियो को लेकर आप क्या सोचते हैं आ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप देख रहे थे VOH twenty four News, मैं फैज़ आलम, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।